तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करते हैं आगे के टोपिक और यह जो आपके स्क्रीन पे है यह है मैंने कुछ कोशन बताया थे आपको और आपको याद भी होगा उनमें से एक कोशन यह है 26 है और जो कोशन है उनमें से एक है आपका 27 और एक मैं बताता हूं आपको 29 जिस यह 29 यह कुछ ऐसे कोशन है तीन कोशन है जिनमें से एक्जाम में कोशन आएगा ही आएगा मतलब 100 कोई 99 वगरा कुछ नहीं आएगा ही आएगा तो जैसे कि आपको पता है हम यह पोर्शन जो है डिसकस कर चुके थे लीथियम ही अकेला आएगा है जो क्या बनाता है नाइट्राइड कि स्मॉल साइज दोनों का ठीक है ना अब हमारे पास जो अगला केस है आज का और लिस्ट के आई थिंग 45 कोशन कंप्लीट हो चुके हैं एक बार चैट सेक्स में बताओ ब्लैक्ष के कितने कोशन कंप्लीट हो चुके हैं जल् हैं उनमें से 45 बता रहे हैं कंप्लीट हो चुके हैं तो अब यह आपका है लिस्ट का कोशन नंबर 46 इसे मिस मत कर देना कैसे भी मॉबिलिटी मॉबिलिटी होता है मूव करना ठीक है ना किसकी एलकलाई मेटल की इन एक्वा सोलुशन जो है वो कह रहा है सबसे ज्यादा मॉ को एक साथ तो सबसे ज्यादा जो मू करेगा ना मॉबिलिटी यानि मू करने की कैपसिटी ठीक है तो वो किसकी ज्यादा होगी वो होगी आपकी सीजियम की ज्यादा और सबसे कम जो होगी वह होगी आपकी किसकी लीथियम की ज्यादा ठीक है अब लीथियम की जो है वो सब तो अर्नाव आपकी एंत्री वई किलास्ट में 5.18 पर थीक है नापकी एंट्री आप as you can see your time in your watch in your phone the accurate timing is 518 right okay so this is your timing 518 और जो क्लास है वो शुरू कभ हुई है वो यह है 512 पे so you are six minute late ठीक है ना six minute late अर्णो गुपता आप क्या बता रहे हो 514 मीन कि लास को जो लिंक है वो एक बर मैं चेक कर लेता हूं कितने वज़े हमने सेंड किया है लिंक कि लास का लिंक 514 ठीक अभी 514 पे सेंड किया है और आपके एंट्री हो यह 518 पे बिलकुल agree आपकी situation से बिलकुल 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 तो आप चार मिनिटे लीटो आगली बार ना यह 2-3 मिनिट और ने चीए फिर दो मिनिट फिर एक मिनिट और फिर accurate हो जाना चीए कि इससे पहले कुछ discussion जो है वो हो चुका है ठीक है तो तो मॉबिलीटी का मतलब होता है मूब करना जैसे आपकी किलास में और आप में अगर मालो दो स्टुडेंट हैं और दोनों एकी रेस में बागते हैं 100-meter की रेस है तो जो जीतता है इसका मतलब जहरी ही बात है उसकी मॉबिलीटी यानि मूब करने की पावर जो है वो ज़्यादा है comparatively उसके तो यहां पर मॉबिलीटी वो कह रहा है सीजिन की सबसे ज़्यादा है अगर सभी आयन को पानी में डाल दिया जाए तो सबसे ज़्यादा जो मूब करेगा वो कौन सा होगा लीटियम पॉजिटीव सो क्या कोई मुझे चैट सेक्शन में इसका आंसर बता सकता है लीटियम सबसे कम मूब क्यों कर पाया देखो हमारे पास आज जितने कोशन है न 6 कोशन करेंगे हम 6 के 6 इतने कम माल के कोशन है बहुत ज़्यादा खास तो मुझे यह बताईए कि लीटियम सबसे कम मूब क्यों कर पाया नितेश का एक आंसर आया है, ओके, दिपांसू, नहीं ये कोई आंसर नहीं हुआ, दिपांसू ये बिल्कुल गलत है, नितेश का लगबग लगबग ठीक है, निक लिए भी आंसर नहीं हुआ आपका, प्रॉपर, नहीं भाई, ये आंसर जो है, आप smallest size बोल रहे हो, ये नहीं है, ये बात सच है कि smallest size lithium का जो है, अब आप खुद सोचो, मैं आपके सामने एक पूरा खेल दिखाता हूं, ये lithium positive है, जिसका size सबसे small है, और आपको पता है, सबसे small होने की वज़े से, ये ज़्यादा hydration and healthy show करता है, ज़्यादा hydrate बना लेता है, अब आप imagination में जाओ, इसने जबइनने हैं 1-ce2 यहां टैक्ट कर लिए 1-ce2 इसनेयां टैक्ट कर लिया एक जबइनने इतने ज़्यादा H2O attract कर लिये ठीक है ना इतने जयदा H2O को क्या कर लिया? Attract कर लिया और यह क्यों कर पाये इतने जयदा attract पता है? क्योंकि लीथियम का साइज चोटा साइज होता है चोटा साइज होता है तो नूकलिस जो है वो positively charged nucleus जो है उसका परभाव negatively charged oxygen पर इतना season तो hydrate बनाता ही नी ठीक है ना? और बनाएगा तो मुश्किल से मुश्किल A catch 2O को हलका सा attract किया school मैंने लिख दिया attract तुसने इसको भी नहीं किया क्यों? क्योंकि size बहुत ज़्यादा बढ़ा था size बहुत ज़्यादा बढ़ा था ठीक है अब आप मुझे बताओ कि ये आप किसी school की field में कब ज़्यादा तेजी से बाग सकते हो आपने एक हाथ में एक दोस्त का हाथ पकड़ रखा है दूसरे हाथ में दूसरे दोस्त का यह आपने ऐसे दो की chain बना रखती है तीन लोगों आप और हाथ पकड़के भागना है तो आप तब तेजी से भाग पाओगे या फिर या फिर आप अकेले भाग रहे हो और 100 मीटर तक भागना है आप अपने हैंड को बिल्कुल फ्रीली ऐसे मूव भी कर सकते हो ठीक है और पूरा फोर्स लगागे बाग कि बहाग सकती हो य운िख आप अकेले हो तब ठीक है न तो यह अकेला है क्योंकि है इसने पूरा फूरा यहाज़ा ज्यादा रिडिटी बना लिया कि अव इस पर नहीं किया जा रहा इसकी मोबिलिटी क्या होगी यह वहरी लो इसकी मोबिलिटी क्या होगी हI इसकी मोबिलिटी लो इसकी मोबिलिटी हाई तो रीजन यही है इस बात को उन्होंने अपने कुछ शब्दों में बोला है और मैं उनको चरूर हाइलाइट करवाऊंगे कि कोशन इतना ज़्यादा खास है कि इसकी इतनी ज़्यादा तारीफ करने पड़ भी है वही देखो और मुविंग डाउन दे ग्रूप जैसा कि आप जानते हो आइनिक एंड अटोमिक साइज ओफ दे मैटल इंक्रीज तो बढ़ेगा यानि सबसे छोटा साइज किसका होगा आपका इसका होगा और साइज सेक्टर एक इनोंने डिस्कस किया है तो मैं यहाँ पर लिखूँगा पहली अंडरलाइन किसकी इसको भी छोड़ी दो मैं आपर एक जो चीज मैंसें करूंगा वो है साइज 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 का बढ़ा होता है लीथम का छोटा होता है ओके तो स्मॉलर साइज होने की वज़े से इसने क्या करा कमाल का हाइडरेट बना लिया और वात हम कई बार पढ़ चुके हैं लेकिन अगा आदर हैंड सीज मुकरा लार्जर साइज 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 साथ तो यह हाइडरेट नहीं बना पाया है यह एफिर लीस्ट हाइज रहा खिक है तो हैडरेशन एंठेल पीज की अगर बात करें तो हैडरेशन एंठेलपी सबसे ज सब्सक्राइब आए अब इतना ज्यादा भार हो गया तो यार यह ज्यादा करेंगा अब यह ज्यादा करेंगा उसे लोग दो मोगिलीटी तो जो बिचारे सिंपल साधे से बच्चे होते ना वो तो देखो उनके दिमाग में पहले तो यह चल पड़ेगा कि यार एक दो तीन सब्सक्राइब करेंगे वो इन चार बातों को फोकस कर लेंगे नंबर वन स्वाईल उसका मैं बात कर रहा हों नीचैन वाविं जिसकी वजह से हाईड्रेटट है तो हैं जादा शूपकर रहा है जिसकी वजह से उसका ग्रेटर मास हो गया है तो क्या वह मुं कर पाएगा नो नो No USDA क्या होगी लैंस मोबिलिटी है ऐए वो कोड और को ऑल Yes एक्जाम में अगर ऐसे तो लिखी नहीं सब्सक्राइब कोड़ी कोड़ी पॉर्म में ठीक है ना बस यह कोड़ आपके दिमाग में चले ना तो आप सारी चीजों को आंसर को अरेंज कर सकते हो इसी का अपोजिट कर दो तो वह सीजियम के लिए हो जाएगा लारजर साइज लेफ हाई डेसलेंटल्पी लेफ मास्ट मॉर मोबिलिटी यह आंसर आपको समझे में आया होगा और आना भी चीए बहुत आसांता है तो हम कर चुके हैं अगला एक और मास्टरपीस यह आपकी सामने है नंबर इस बी 47 इस यह बी 47 राइट अब हम इसको करते ह हैं डिसक बी 47 कहा गया है की इनोट वेल्यू जो है वह वह M2 पॉजिटिव की यह जो M2 पॉजिटिव है कोई मेटल होगा टू पॉजिटिव जैरसी बादल है अलकलाइन अर्थ मेटल ही होगा तो इनमें से वह कह रहा है कि कैल्सियम स्ट्रोंसियम बेरियम की जितनी भी इ यह कर दो आधिये यह कोई बताएगा इनौट किस पर डिपेंड होती यह मुझे कोड़िड फो में मेटा सकते हो यह नहीं कि आप पूरा एक्स्प्लें करोगे explain करने वाली चीज़े मेरे को वैसी पता सुन्हीं है E not value किस पर depend होती है depends और nickel की सोच इतनी कमाल की और बिल्कुल सेम है यह वैसा लग रहा है तुम दोनों answer दूसरे एक दूसरे का देख रहे हो लेकिन नहीं देख सकते है इसमे तो दोनों ने बिल्कुल सेम चीज लिखी है अजीब बात है E not value कौन डिसाइड करता है वेल आपने सही दिमाग लगाया निखिल डिपांचू पट इस नोट एक्चिल एक्कुरेट E not value कौन डिसाइड करता है और कोई और कोई है जो बता सकता है शशांक E not value कौन डिसाइड करता है वेल एक ने भी वो बात नहीं बोली जो मैं मुझे सुननी थी नहीं नहीं ये आंसर नहीं है अभिशेक दिपांचू E not value डिसाइड करता है कौन हिज बस हिज लिख देते हैं मैं समझ जाता है हिज में H का मतलब है H is your hydration enthalpy I is your ionization enthalpy and S is your sublimation enthalpy ये तीनों मिलकर डिसाइड करते हैं कि E not value जो आएगी वो क्या होगी क्या वो positive होगी या वो negative होगी positive और negative का decision ये तीनों value लेती हैं कि ये positive होनी चाहिए या ये negative होनी चाहिए clear ये पहले भी आपढ़ चुके हो मुझे पता है hydration enthalpy always negative ionization always positive sublimation always positive तीनों का सम decide करता है कि answer positive आएगा negative आएगा अब भाई बात ये है कि तीनों तो decide चलो कर लेंगे positive आएगा negative आएगा लेकिन जब हम calcium, barium और strontium की तरफ देखते हैं तो इन तीनों की values nearly nearly same होती है और answer इसी वज़े से इन तीनों का क्या आता है nearly same आता है तो आप लिख दोगे इसका answer because तीनों के लिए जो e-note value होती है वो nearly same होती है hydration, ionization and sublimation चलो देखते हैं इन्होंने क्या बताया है आपका mycbstguide.com ये है e-note value जो है वो कह रहा है तीन फेक्टर पर डिपेंड करती है ये जिसमें से कौन-कौन से फेक्टर है हीज लिख दो कभी गलत होगा ये नहीं मैं बोल दा हूना S means hydration I mean ionization S means sublimation इसको अठा के sublimation लिखना भई sublimation is more accurate vaporization लिख देते हैं कई बुक में मैंने देखा है but mostly बुक तबली में से नहीं लिखती है अच्छा The combining effect of these values are approximately same for calcium, strontium, barium therefore electrode potential electrode potential are nearly same इस electrode potential में बोल रहा हूं ये इतली भाषा में इसको ऐसे बोल देन इतली हो गया और भी है Lionel Massey Massey कों सी टी में? मैं अर्जन्टीना तुमा की लेंगविज ही है वाई ठीक है? तो इलेक्ट्रोपोटेंशिल are nearly constant ये वजए है उमीद है आपको समय में आया होगा ये तो चैल से बहु ज़्यादा असांता और आना भी सी है इस वाज़ यवर 47 and the next one number 48 ये टाज में पूरी लिस्ट बना के बैठा हूँ देखो मेरे पास पूरी MTG में सेलेक्टड कोर्शन की पूरे हाइलाइट है तो आज हमारे पास एक प्रॉपर लिस्ट रहेगी हम हर उन को डिस्कस करेंगे जो इसमें दे रखे हैं और इसमें भी एक कोर्शन में जली से रीट कर देता हूँ सुन लो द्यान से हैं मैंसन टू सिमिलारिटी बताइए इन दा बिहेवियर और बेरिलियम और अलुमीनियम टू शो देर डाइगोनल रलेशन्शिप यह आया था 2010 और 2016 तो कल मैं थीन सिमिलारिटी लिखी थी तीग है न की डोनों कॉंप्लेक्स बनाते हैं तीग है ना दोनों का जो नेचर है कोवलन्ड की तरफ ज़्यादा होता है तो इस तरीकेंचे थीन सिमिलारिटी जो है इन्होंने तो दो ही पूछी है आप तीन या चार सिमिलाइटी जरूर लिख ले ना भई तो इसका भी एक कोशन है जो हम अच्छी तरह से बनाएंगे बनाएंगे क्या बनाई देते हैं इसको भी जल्दी से अगर हमने डिले करा तो तो वो डिले ही रहेगा देखो एक बात याद रखना आपके जो नोट्स जो आपको मिले है ना उसमें 55 कोशन होंगे और हम यहां करने वाले हैं तकरीवन 65 के आज पास यानि हर साल कुशन अपड़ेट हो जाते हैं तो बढ़ जाते हैं नोट्स का भी इस्तेमाल करो नोट्स का भी स्तेमाल करो ठीक है ना और थोड़ा सा पड़ो यार कई बच्चों के घर से कंप्रेंड आई है कि वो बैलेंस बना के नहीं रख पा रहे हैं, कोई बच्चे ज़्यादा दिहान अपना जो है वो सोशल मीडिया पर दे रहे हैं, तो यार अभी थोड़ा सा मैं मानता हूँ यह सिच्वेशन है, बट ना आपको थोड़ा लाइस में बैलेंस बना के रखने का, ठीके ना, अगर नही बैलेंस बनाओगे, मैं यह नहीं कह रहा कि आप 24 घंटे पढ़ते रहो, मैं उस फेवर में हुई नहीं और मैं पहले ही बता चुका हूँ, अभी बता रहा हूँ, मैं अपने कॉलीज टीम में क्रिकेट का कैप्टन था, यानि मैं क्रिकेट वगेरा भी बहुत किला हूँ, और मैं अपने इस केमिस्ट्री की तरफ भी जुगाओ, so there is a balance between all of them, अगर आपका बैलेंस यहां आता है, यह बैलेंस यहां जाता है, तो लाइफ गडबड हो जाएगी, ठीके ना, आप एंजोए करो, अगर इंजोए कर रहे हो, तो प्रॉपर इंजोए करो, ठीके ना, और अगर आप study कर रहे हो, तो प्रॉपर study करो, एक YouTube साइट बताता हूँ मैं आपको, यहां पर आप study P के नाम से, यह समझ सकते हो, इसके नाम से, बहुत बढ़ी है, इसके 11-12 लाग सब्सक्राइबर हैं, और इंडिया की चीज नहीं है, यह आपको बताते हैं, कि आपको notes कैसे बनाने सी हैं, जो first year में 12th class में आप notes बनाओगे, assignment कैसे बनाने सी हैं, project file कैसे बनानी सी है, तो यह कुछ चीजें होती हैं, जो आप सीख सकते हो, यहां से भी, तो there is a balance, अगर आपका इस E और S में balance नहीं है ना, enjoy और study में, तो आप किसी भी काम के नहीं हो, मैं कह रहा तो फिर आपको ना, क्या नहीं आता, आपको art of living नहीं आता, ठीक है ना, so there is a balance between them, जिस तरह से खाना ज़्यादा जरूरी है, खाना जरूरी है, उस तरह से study उतनी ही जरूरी है, ठीक है ना, so हर चीज़ की बीच में balance होना सी है, ठीक है, again, खेल रहे हो, आप ठीक, अची ब तोड़ो, अगर आप कुछ rules बनाते हो अपनी life में, भाई मेरे rules ये हैं, मेरे rules ये हैं, ठीक है ना, कुछ time table बनाते हो अपनी life में, और आप दूसरे दिन तोड़ देते हो, तो आप कि शक्ती बेजती कर रहे हो, आप अपने आप की बेजती कर रहे हो, ठीक है ना, अपने अपने आपके बनाए हुए रूल पर नहीं चल पाए यार तो मिश्रमानी सिये एक बार अपने रूल बना दिया ना तो उसको फोलो करो ठीकें आपने रूली मत लोड़ो कमसे गां और रूल ऐसे नहीं इतने ऐसे बहेंकर बहेंकर मत बना दो कि चार गंटे मुझे सुबह पढ़ना है फिर एक गंटा खेलना है फिर मेरे को चार गंटे सामको पढ़ना यार ऐसा तो बना लो जो जो कहते हैं MBA में एक word होता है वह पडिविकल्ट होना चाहिए बड़ बर बड़ वह अचीवेबल भी होना चीए यह नहीं कि इतना डिफिकल्ट बना लिया अचीवी नहीं हो रहे हैं तो मैं कह रहा हूं आप difficult बनाओ मत यह तो MBA की बाते हैं तार्गेट इजी बना लो पट अचीवेबल यह जरूर करो इस पर इसे implementation बोलते हैं तो सब कर लेते हैं बट implementation वही कर पाते हैं जो license बहुत आगे तक जाने वाले हैं तो आपको अपने सोची लिया है कि हम सेंट्रो से आगे नहीं जाएंगे सेंट्रो की तो स्पैलिंग में जाती मेरे को तो आपने सोची लिया हैं तो तो थोड़ा सा ट्राई करो और game change कर दो जारा का सारे game चेंज कर दो n कि earlier यह थेर्टे से ल, भ वाय, दीन था यह यह कोशन भी रहता है यह cielo un वाले हैं वही है इस टार्गेट को आज में पूरा कर देंगे तो हमारा जो कोस्टन है एक वो बेरिलियम का था उसको भी मैं करवा रहा हूं 47 48 चलो तो बहुत 48 नमबर 48 ओके तो कोस्टन नमबर 48 है अब हमारे पास क्या बेरिलियम और अलुमीनियम के बीत में इस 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 and aluminium okay so answer answer beryllium and aluminium 131 I'm asking MTG proper notes from them number one like aluminium beryllium are not readily attacked by F-B both not readily readily very quickly attacked by acid last year I made a truck aluminium because of presence of oxide layer on the film okay beryllium and aluminium both form complex compound both complex compound form form which means aluminum Al OH negative no 1 minute AL OH negative and and this way can be complex compound make so we can now we go to mycbseguide.com now we have another case which we have complete notes in our blacklist next next BEO is almost insoluble but BESO4 is soluble in water in water this is insoluble and this soluble this is BEO insoluble and this is BESO4 in water in water let's study in the first case study if you see beryllium size and oxygen size nearly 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 same nearly same both have nearly same size more word comparatively or compatible is compatible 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 okay size compatible compatibility is high compatibility both size same compatibility okay compatibility high size same bonding when size same strong bonding okay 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 one okay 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 is compatible very low very low very low very low compatibility low so bonding will be weak bonding will it will fall into low lattice enthalpy or high hydration enthalpy that which i i i i i i i i i the that do in the practice i i can solve this and we will solve आपने हिसाबसे भी नोट्स बना सकते हो और नोट्स के अंडरी हैं वहां भी देख सकते हो बीए ओ इज अल्मोस्ट इंसोलिबल इन वाटर एंड बीए क्योंकि क्या बीए तो पोजिटिवी स्मॉल कैटाइन विद हाई पोलराइजिंग पावर नो डाउट लेकिन ओर तो न हुआ एक के साथ आपका रैंडमली आग नंबर यह कोलीज में भी होस्टल होते हैं तो उसका अगर आपके बीएवियर से मैँच नहीं करता इसे कहते हैं compatibility आप दोनों की क्या है बहुत ही कम है less compatibility और life में ऐसा न यह जो मोके मैं बता रहा हूँ ऐसे मोके बड़े आम होंगे आपके साथ आएंगे आएंगे किसी भी अपनी डैली से बाहर जाओगे तो hostel मिलेगा no doubt और वहाँ आपको न सोसियल बिहेवियर आना सी है आपको सोसियली बिहेवियर में अगर आप लो हो तो आप सर्वाइब नहीं कर पाओगे उस्केल के अंदर पता नहीं कैसा रूम पार्टन मिले सर्वाइब और सोसियल होना बहुत ज़्यादा जरूरी है साइंस टूडेंट आम तर पर ज़्यादा सोसियल नहीं होती यह बाद सच है साइंस टूडेंट अपनी दुनिया में रहते हैं इनका अलग वर्ल्ड है यह इनकी सोच दुनिया से अलग है जारी सी बात तो आएगा वो भी साइंस टूडेंट ही होगा तो थोड़ा सा सोचल होना ज्यादा जिरूरी है तो कंपेटिबिलिटी कमाल की है बढ़िया कंपेटिबिलिटी है तो भाई इसकी लेटिस एंस थैल्पी जो होगी वो ज्यादा होगी ज्यादा एनरजी रिलीज होने का मतलब समझ रहे हो पढ़ी है लेकिन जो हाईडरेशन एंथैल्पी की बात करेंगे तो हाईडरेशन एंथैल्पी अब इनोंने क्या दी नोट सफिशंट जानी कम है सीरे सब्दों में आप बोल सकते हो यहां पर कि जो पानी में कम-soluble है उसके लिए क्या बोल सकते हो कि इसकी hydration and healthy low है और lettuce and healthy high है यह भी गुमा फिरा के वही बात बोल रहे हैं और अधर हैंड डूसरी तरफ अगर हम देखे तो S4 का साइज ज्यादा है तो यह अच्छी तरह से पॉलराइज कर देगा इसका पॉलराइज करने कानी unstable है और इसकी lettuce and healthy है और इसकी lettuce and healthy क्या है not very high एंड में आके इनको यही बोलना है lettuce and healthy is not very high ज्यादा नहीं है तो इसका मतलब पानी में बहुत जल्दी soluble हो जाएगा और hydration and healthy ज्यादा है तो यह कुछ चुनिंदा underlines है जो आपको पता होनी चाहिए आपको पहले से ही पता क्यों है ठीक है तो अभी मैं एक question और देख रहा हूं फिर मैं आप से question पूछूंगा किसको क्या समुझना है और नहीं आ रहा है तो इस वाज यूर 49 ब्लैकलिस्ट 49 अब हमारा आगया आज का लास्ट कोस्तन जो है ब्लैकलिस्ट 50 तो फाइनली हमने 50 कंप्लीट कर लिए बेरियम ऑकसाइड और बेरियम सल्फेट में बताना है कि ज्यादा इंसोलिवल कौन सा हुआ चलो अब मैं बेरियम की बात करता हू यह यह अपका बेरियम और यह है आपका बेरियम और यह है आपका बेरियम यार यह है आपका बेरियम और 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 यह है आप 4 to negative and this is your varium अब आप फिर से अची तरह से समझ चुके हो size compatible compatibility जो है वो यहां पर बहुत ज़दा हाई है high compatibility clear compatibility high है तो जानी lattice and healthy क्या होगी high होगी high lattice and healthy होने का सीधा सीधा मकलब है या सानी से नहीं टूटेगा यानी इसकी hydration and healthy क्या हो जाएगी low हो जाएगी पानी में यह नहीं बूटेगा इसका मतलब है less soluble less soluble clear इसी का उल्टा कर दो यहां आगया कतव यानी यह कोस्टन भी उन्होंने गुमा फिरा के वो ही बना दिया कुछ भी इसमें अलग नहीं था देख लो आप चाहो तो इसको भी barium oxide is soluble in water बिलकुल होना था क्योंकि size compatible नहीं है but barium hydroxide is not barium 2 positive is large catione का small anion यानी size compatibility क्या होगी भाई इसी बखवाज not high इसी लिए lattice enthalpy release during the process is not very high होनी थी भाई lattice enthalpy कम होनी थी लेकिन दूसी तरफ अगर आप देखो कि lattice enthalpy कम है तो इसका मतलब है hydration enthalpy को से यह lattice enthalpy हार चुकी है बुरी तरह से हार गिये और कम ही नहीं कर पाई तो hydration enthalpy जीत गई जीजने का मतलब है barium hydroxide barium oxide is soluble on the other hand इन दोनों की दो वही कम माल की relationship बन गी बहुत आर लार साइज तो compatibility हाई है हाई है तो lattice enthalpy हाई है हाई है तो भाई यह पानी में अब नहीं गूलेगा आपको आसान लगा होगा लेकिन यह इतने आसान है नहीं इतने अमने इनको मजाग मजाग में खतम कर दिया तो अच्छी बात है समझ माना चाहिए नाउ रेज योर हैं या फिर अपने कोशन बताओ क्या क्या समस्यां किसको आ रही है जन्दी से चैट सेक्शन में आप लिख सकते हो चैट सेक्शन में लिखो भई ऐसे बोलोगे तो आपकी आवाज के लिए निया आती एक तो इंटरनेट कनेक्टिविटी लो और दूसरा डिस्ट्रिबेंस ज्यादा क्रियेट होती है आप अपने बातों को लिख दो जैसे निखिल ने लिखिया है तो वह बास समझ मारियो मुझे थर्ड पार्ट हम ओलडी कर चुके हैं डिपांसू आप पिछले नोट्स देखो ऐसे तो यहार हम पूरा रिवीजन करते इसमें फिर देखेंगे इसको बड़ थर्ड पार्ट हम कर चुके हैं यार यह तो बहुत सिंपल है वैसे भी यह देख लो एलाई आई इस मोर सो पैल इतिनोल होता है आपका नॉन पॉलर, और नॉन पॉलर में कोई ही डिजोर करनी हो ना तो data क क्या एना में आपका कॉरुल कोई दीजोल कर रानी हो लगाओ ais आई ओ धनि एटो ज हम है तो साई इसका कम है leth archival आई का साइज कम है तो का मतलब यह कमाल का गोवारेंट बना रहा है यह दह स्लिपल होजाएगा forland unreal गार मोर दो Bonjour चुलिभार यृद्धा एंप ब्रूम स् आप अगर आप करोगे तो आप इसको करी तो यहां पर फजान डूल जाना इन दोनों गेस के लिए थिक है तो इसे हम इसी केस में करेंगे तो यहां तक आपका यह पॉरसन होता है आपका खतम उमीद है समझ में आया होगा आगी किलास हमें हम ज्यादा कुछ नहीं कर रहे हैं छेड़ चार्ट क्यूंकि बहुत डैप्ट चीज हमने जो किलियर किये अगली किलास जिरूर इसको अटेंड करना उसमें हम लास्ट की जो पोर्शन है वही करेंगे खटम होने वाला है यह एस लो